हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, वेलकम टू NEET pe Jeet series of LearnoHub। तो मैं हूं शुभम from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप Physics, Chemistry, मैथ्स, बायोलॉजी सब कुछ पढ़ सकते हो, वो भी एब्सोल्युटली फॉर फ्री एट LearnoHub.com। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में आपके D and F block elements इस चैप्टर के सिलसिले को आगे बढ़ा रहे हैं। तो पिछले वाले वीडियोस में हम लोग ने जो कुछ भी कॉन्सेप्ट सीखे हैं, आई होप आपने उसको देखा होगा और समझ के ही आगे बढ़ रहे होंगे, नहीं तो थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती है यहीं पर इस वीडियो में ही नहीं तो अगले वाले कुछ चैप्टर्स में भी, कोऑर्डिनेशन वगैरह जैसे चैप्टर्स में भी। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं एंड लेट्स रॉक। तो अब तक हम लोग ने डी ब्लॉक एलिमेंट्स के कई सारे प्रॉपर्टीज, कई सारे कॉन्सेप्ट्स कवर किए। अब बारी आती है सबसे लास्ट वाले पायदान की, जो कि है इन डी ब्लॉक वाले एलिमेंट्स के कुछ कॉम्पाउंड्स पढ़ने की। तो हम लोग सिर्फ दो कॉम्पाउंड्स के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। एक तो है K2CrO7 potassium dichromate और दूसरा है KMnO4 potassium permanganate. Chromium और मैंगनीज के इन दो कंपाउंड्स में कई सारे इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग फीचर्स छुपे हुए हैं। तो शुरुआत हम लोग करने वाले हैं हमारे K2CrO2O7। अब शुरुआत भी करेंगे उसके प्रिपरेशन से, फिर बढ़ेंगे प्रॉपर्टीज पर। सेम लॉजिक फॉलो करेंगे KMnO4 के लिए भी। अब प्रिपेयर कैसे करें भाई K2Cr2O7 को? तो एक लंबी चौड़ी प्रोसेस है हमारे पास, ध्यान से समझना चीजों को, रिएक्शंस जो है वो ऑटोमेटिक आपको लिखने को आते जाएंगे अगर आप कॉन्सेप्ट को समझते समझते चले कि भाई स्टेप कैसे, स्टेप बाय स्टेप कैसे हम लोग K2Cr2O7 को प्रिपेयर करेंगे। अब सबसे पहले हम लोग करते क्या है मालूम है, ये समझना है कि इस K2Cr2O7 में जो हमारा डाइक्रोमेट है, पोटेशियम डाइक्रोमेट इसको कहते हैं हम लोग, इस डाइक्रोमेट को बनाते हैं हम लोग क्रोमेट से। ओके, डाइक्रोमेट बोले तो Cr2O7 2 minus, correct. और इसको हम लोग बनाते हैं किससे? क्रोमेट से। क्रोमेट बोले तो CrO4 2 माइनस, ठीक है। अब इस क्रोमेट को हम लोग बनाते हैं कैसे, उसको पहले देखेंगे हम लोग। समझ में आ रही है? लाइन वाइज जा रहे हैं हम लोग, पहले क्रोमेट को बना रहे, फिर क्रोमेट से डाइक्रोमेट बन रहा है, ठीक। अब क्रोमेट बनता कैसे है? पहले तो हम लोग क्रोमाइट ओर लेते हैं क्रोमेट के लिए, और उसका क्या करते हैं, फ्यूजन। किसके साथ? सोडियम या फिर पोटेशियम कार्बोनेट के साथ। तो देखो फ्यूजन ऑफ क्रोमाइट ओर। अब क्रोमाइट मतलब Cr2O4, ये वाला जो हमारा ओर है FeCr2O4, जिसमें ये Cr2O4 है, इसको कहते हैं हम लोग क्रोमाइट ओर। तो फ्यूजन ऑफ क्रोमाइट ओर करवाते हैं हम लोग। देखो FeCr2O4 लिया, लिया देखो FeCr2O4, फिर इसका फ्यूजन करवा रहे हैं हम लोग किसके साथ, विथ सोडियम या फिर पोटेशियम कार्बोनेट। ये रहा सोडियम कार्बोनेट।
In free access of air. तो ये रहा हमारा फ्रीली प्रेजेंट एयर। अब इन तीनों के मिलन से हमें मिलता है सोडियम क्रोमेट Na2CrO4। ठीक है, कहानी इससे आगे अभी बढ़ेगी। अब इस सोडियम क्रोमेट के साथ हम लोग क्या करते हैं देखना, इसका हम लोग सॉल्यूशन बनाते हैं, येलो कलर वाला बन जाता है ये। तो yellow solution of sodium chromate को हम लोग फिल्टर करते हैं, फिर एसिडिफाई करते हैं, इस फिल्टर्ड एंड एसिडिफाइड किसके साथ, विद सल्फ्यूरिक एसिड। तो यही चीज है, देखो ये रहा हमारा yellow solution of sodium chromate Na2CrO4, filter किया, एसिडिफाई किया, two H plus sulphuric acid मतलब पता है हमको। और फिर ये सब करने के बाद टू गिव अ सॉल्यूशन हमें मिलता है ऐसे, देखो ये सब करने के बाद ऐसा हमें सॉल्यूशन मिलेगा जिससे from which orange sodium dichromate, देखा मैंने क्या कहा था, क्रोमेट से डाइक्रोमेट बनाएंगे हम लोग, या फिर डाइक्रोमेट बनता है क्रोमेट से, ये चीज बताती है ना सबसे पहले, देखो डाइक्रोमेट बनता है क्रोमेट से, तो वही चल रही है बात। अब क्रोमेट बना दिया, अब हम लोग क्रोमेट को कन्वर्ट करेंगे डाइक्रोमेट में, तो यही होगा। ये सब करने के बाद हमें एक सॉल्यूशन मिलेगा जिसमें से हमें ऑरेंज कलर का सोडियम डाइक्रोमेट के क्रिस्टल्स जो है वो हम लोग निकाल पाएंगे। तो सोडियम डाइक्रोमेट बोले तो Na2Cr2O7, जैसे पोटेशियम डाइक्रोमेट है K2Cr2O7, देखो Na2Cr2O7। अब इस Na2Cr2O7 से हम लोग बनाएंगे K2Cr2O7, हो गया। तो कैसे बनाएंगे, solution of Na2Cr2O7 को हम लोग लेंगे, ले लिया, उसको ट्रीट किया विथ KCl, potassium chloride, ये रहा देखो Na2Cr2O7 के सॉल्यूशन को ट्रीट किया विथ KCl, बना दिया K2Cr2O7 orange colour crystals वाले। ओके, तो orange crystals of K2Cr2O7 crystallize हो जाते हैं इस रिएक्शन के बाद। बात समझ में आ गई। अब प्रॉपर्टीज पर अगर हम लोग इनके बढ़े तो इनको समझना अगर शुरू करना है तो इनके स्ट्रक्चर्स को भी थोड़ा बहुत ध्यान देना पड़ेगा। अब जैसे कि क्रोमेट और हम लोग ने देखा डाइक्रोमेट, इनके बीच में कुछ थोड़े बहुत फर्क है। अब ज-, अगर हम लोग पहले क्रोमेट को देखेंगे क्योंकि थोड़ा सिंपल है, मतलब कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर नहीं है उसका, तो ये C R O four two minus chromate वाला, देखो chromate ion C R O four, देखो चार ऑक्सीजन टू माइनस, ये टेट्राहेड्रल है। और डाइक्रोमेट कैसा है, ऐसे समझ लो कि भाई दो क्रोमेट्स मिलके डाइक्रोमेट बना रहे हैं, नाम में ही देखो छुपा हुआ है उसका काम। तो ये रहा अपना एक क्रोमेट, देखो सी आर ओ फोर, ये रहा दूसरा क्रोमेट सी आर ओ फोर। बस बात ये है कि दोनों भी क्रोमेट्स जो है, ऐसा नहीं अलग-अलग क्रोमेट्स आ रहे, ऐसे समझ लो ये एक क्रोमेट है और फिर यही सेम ऑक्सीजन को हम लोग कॉमन पकड़ेंगे और दूसरा क्रोमेट दिख रहा है।
तो लॉजिकली दोनों से नहीं बन रहा है, पर समझने के लिए ठीक है ये कहानी। अब बनते भी कैसे है, ये जो दो टेट्राहेड्राज है दिख रहे हैं आपको, सी आर ओ फोर का ये एक टेट्राहेड्रा, ये सी आर ओ फोर का दूसरा टेट्राहेड्रा, ये एक कॉर्नर को शेयर कर रहे हैं टेट्राहेड्रा के एक कॉर्नर को, जो कि है हमारा ये ऑक्सीजन वाला कॉर्नर। और फिर ये बॉन्ड बन रहा है ना C R O C R वाला, कुछ इस तरीके से 126 डिग्री बॉन्ड एंगल वाला। तो ऐसे तीन हाथ है, ऐसे समझ लो बर्ड जैसा कुछ स्ट्रक्चर है, करेक्ट। बीच में ऑक्सीजन ऐसे देख रहा है, ऐसे आंख वगैरह ऐसे समझ सकते हो आप, चोंच वगैरह, ये रहे उसके पंख, ओके। और फिर वो ऐसे उड़ सकता है, ऐसे ऐसे याद हो जाएगा शायद डायक्रोमेट वाला स्ट्रक्चर, मैंने तो ऐसे याद किया, ओके। टेट्राहेड्रा जुड़ रहे इस तरीके से with C R O C R bond angle 126 degree. तो प्रॉपर्टीज में सबसे पहली चीज अगर आपको समझनी है K2CrO7 की, तो वो है उसका ऑक्सीडाइजिंग नेचर। अब ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करते हैं एसिडिक कंडीशंस में। KMnO4 के बाद जब करेंगे तब देखेंगे कि वो किस में कर रहा है, एसिडिक में कर रहा है, अल्कलाइन में कर रहा है, दोनों में भी कर रहा है। ओके, इंटरेस्टिंग वाली चीज। अब यहां पर ये K2CrO7 oxidizing agent की तरह बिहेव कर रहा है, मतलब इसका जो C R two O seven two minus ये जो अनायन है ना, इसके टर्म्स में हम लोग समझेंगे कि कैसे ऑक्सीडाइज कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, ये C R two O seven two minus लिया हम लोग ने K2CrO7 में से, कैसे निकाल रहा हूं मैं ये C R two O seven two minus, two minus चार कैसे आया? सिंपल सी कहानी है। देखो K2 में मतलब दो पोटेशियम आयन है, दो पोटेशियम का टू प्लस, तो ये रहा टू प्लस वाला हमारा सेक्शन, तो ये बचा हुआ क्या होगा, C R two O seven two minus ही होगा, करेक्ट। ये जब आता है एसिडिक कंडीशंस में तो ये खुद हो जाता है रिड्यूस, फिर उस चक्कर में दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा। सिंपल सी कहानी है। अब खुद रिड्यूस हो जाता है मतलब ये C R two O seven two minus में क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट देखो ढूंढ के, देखो ऑक्सीजन सात है, फोर्टीन माइनस फोर्टीन बाहर आ जाएगा, plus fourteen minus two plus fourteen, हम लोग प्लस ट्वेल्व मिलेगा, और प्लस ट्वेल्व को दो क्रोमियम को बांट दो तो प्लस सिक्स प्लस सिक्स, तो मतलब एक क्रोमियम का प्लस सिक्स, ओके डाइक्रोमेट में। याद नहीं होगा तो भी ऑक्सीडेशन स्टेट तो सबको निकालने को आता है, खत्म बात। अब देखो यहाँ पर प्लस सिक्स में है और यही प्लस सिक्स वाला हमारा डाइक्रोमेट, मतलब यही प्लस सिक्स वाला हमारा क्रोमियम डाइक्रोमेट के अंदर जो है वो बदल जाता है इनटू क्रोमियम थ्री प्लस आयंस। तो प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जा रहा है, ये बताने की जरूरत नहीं ना, आयन के ऊपर जो चार्ज है वो ऑक्सीडेशन स्टेट है। तो प्लस सिक्स से जा रहा है प्लस थ्री में, मतलब उसका हो रहा है रिडक्शन। उस चक्कर में दूसरे को वो करेगा अच्छे से ऑक्सीडाइज इन, ये देख रहे हैं fourteen H plus ions acidic condition. तो ये है एक हाफ रिएक्शन, अगर आपको देख के क्लिक हो रहा होगा तो जिसने रिडॉक्स अच्छे से पढ़ा है ना उसको समझ में आ जाएगी ये चीज। और अगर कुछ दिक्कतें आ रही होंगी तो देखो अब इस चैप्टर में उसका डायरेक्ट एप्लीकेशन है रिडॉक्स रिएक्शन के बैलेंस करने के जो कॉन्सेप्ट है उसका। तो अगर आपने मिस किया होगा तो अर्पित सर भी रिडॉक्स रिएक्शन चैप्टर पढ़ा रहे हैं, ओके।
या फिर आप वन शॉट वीडियोस में से भी सीख सकते हो, किससे भी, जो रिडॉक्स रिएक्शन के जो चैप्टर्स हैं हमारे चैनल पर उनसे भी जाके आप बैलेंसिंग वाली चीज सीख सकते हो। बाय आयन इलेक्ट्रॉन मेथड सीखो, बाय ऑक्सीडेशन नंबर मेथड सीखो, आपकी मर्जी, जो आपको अच्छा लगता है, पर सीखो जरूर, क्योंकि अगर नहीं सीखोगे तो इस चैप्टर के जो रिएक्शंस है ना दिमाग के ऊपर एकदम बाउंसर चले जाएंगे। सच बोल रहा हूं मैं, झूठ नहीं बोल रहा। अब देखो ये एक रिएक्शन दिख रहा है हमें, इसमें हो रहा है रिडक्शन, तो एक्चुअल में ये रिडक्शन हाफ रिएक्शन है, ठीक है। और जब मैं कह रहा हूं कि हमारा पोटेशियम डाइक्रोमेट एक्ट करता है as an strong oxidising agent acidic conditions में, तो ये हाफ रिएक्शन एसिडिक कंडीशन में आपको लिखने को आनी चाहिए, आना मांगता है भाई। क्यों? क्योंकि अगर नहीं आएगी ना तो एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कई बार कि, कि बैलेंस करके दिखाओ, मतलब हो सकता है कि ऐसे भी कुछ सवाल आ जाए, ओके, कि बैलेंस करके दिखाओ रिडॉक्स रिएक्शन को, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि ऑक्सीडाइज करता है तो पोटेशियम डाइक्रोमेट इनमें से नीचे वाले दिए गए स्पीशीज में से किसको कौन से स्पीशीज में मतलब ऑक्सीडाइज कर रहा है और खुद कौन से स्पीशीज में रिड्यूस हो रहा है। तो ये सब का थोड़ा लॉजिक समझने के लिए बैलेंसिंग आनी चाहिए, वो बात मैं बता दी आपको। अब कैसे बैलेंसिंग करनी है उसका एक सिंपल सा बेसिक लॉजिक बता देता हूँ, बाद में आपको खुद को ट्राई करना है उस चीज को, एकदम डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये इस चैप्टर का कोर नहीं है रिडॉक्स रिएक्शन को बैलेंस करना, ओके, वो बेसिक सी चीज है। तो यहाँ पर यह रिडक्शन हाफ रिएक्शन हम लोग ने देखा डाइक्रोमेट का इन एसिडिक कंडीशन। अब उसी तरीके से देखना ये ऑक्सीडाइज कर रहा है इन सारे स्पीशीज को, आयोडाइड को, सल्फाइड को, एस एन टू प्लस को और एफ ई टू प्लस को, और ऑक्सीडाइज कर रहा है मतलब इनको क्या करेगा अब, इनका ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ाएगा ना, सिंपल लॉजिक है। तो आयोडाइड में माइनस वन है तो ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ाएगा, जीरो पे लेके जाएगा, आयोडाइड आयोडीन बनाएगा। वैसे ही सल्फाइड में टू माइनस है, जीरो करेगा ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडाइज करेगा और सल्फर बनाएगा। S N two plus से S N four plus oxidation state बढ़ाया, ऑक्सीडाइज किया, F E two plus से F E three plus oxidation state बढ़ाया, ऑक्सीडाइज किया। तो ये सब कौन कर रहा है, पोटेशियम डाइक्रोमेट कर रहा है। अब कर कैसे रहा है इसके लिए वो रिएक्शन लिखनी पड़ेगी। कैसे लिखेंगे, ये देखो, ये हो गई ये हाफ रिडक्शन रिएक्शन जो यहां पर लिखी हुई है। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं आयोडाइड की बात कहूं तो आयोडाइड से बनता है आयोडीन। इस ये, ये क्या है, ये माइनस वन से जीरो जा रहा है, मतलब ये ऑक्सीडेशन हो रहा है, और इस ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन की आप मदद लोगे, रिडक्शन हाफ रिएक्शन की मदद लोगे, बैलेंस करोगे ठीक से, तो आपको पूरी की पूरी रिएक्शन मिल जाएगी, जिसमें आपको समझ में आएगा कि भाई पोटेशियम डाइक्रोमेट किस तरीके से, या फिर नेट, नेट इफेक्ट समझ में आएगा। ठीक है, पोटेशियम डाइक्रोमेट कैसे आयोडाइड को आयोडीन में बदल रहा है और उस चक्कर में खुद कैसे डाइक्रोमेट से क्रोमियम थ्री प्लस आयन बन रहा है। तो कॉन्सेप्ट का कोर यही कहता है कि आपको याद क्या रखना है। देखो रिएक्शंस रटने नहीं है इस चैप्टर के, पगला जाओगे, सच बोल रहा हूं मैं। ये फोर्टीन एच प्लस आयन, छह इलेक्ट्रॉन, सात वाटर मॉलिक्यूल कैसे याद रखोगे, कितने सारे रिएक्शन याद रखोगे, नहीं हो पाएगा वो। करना भी मत, हो भी जाएगा तो भी बहुत दिमाग खराब होगा। उससे अच्छा लॉजिकल मेथड यही है, आप हाफ रिएक्शंस को समझो, क्या समझना है ये बता रहा हूं मैं आपको, बस ये समझना है कि भाई पोटेशियम डाइक्रोमेट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह जब बिहेव करता है तब खुद रिड्यूस होता है। कैसे रिड्यूस होता है? उसका डाइक्रोमेट वाला जो C R two O seven two minus है उसमें उसका प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, उससे वो जाता है प्लस थ्री वाले ऑक्सीडेशन स्टेट में और बनता है सी आर थ्री प्लस। तो याद रखना है क्या, C R two O seven two minus, okay, बनता है सी आर थ्री प्लस। ये एक चीज याद रखनी है एसिडिक कंडीशन में, तो मतलब आपको डायरेक्ट क्लिक हो जाएगा कि रिएक्शन लिखते टाइम पर एच प्लस आयंस का इन्वॉल्वमेंट होगा। और दूसरी चीज क्या याद रखनी है, कौन से कौन से स्पीशीज को वो कौन से कौन से स्पीशीज में ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, बस जैसे कि आयोडाइड को आयोडीन में, सल्फाइड को सल्फर में, वही चीज। क्लियर हो गई बात। अब आगे बढ़ते हैं, ये तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वाली प्रॉपर्टी देखी, इनकी एक खास एबिलिटी भी है। अब जो डाइक्रोमेट और क्रोमेट है ना, ध्यान देना, इसमें जो क्रोमियम है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट सेम है। लिख, लिख, लिख के देखो, देखो C R O four two minus और C R two O seven two minus. अब इसमें देखो फोर टू जा एट, एट माइनस बाहर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा एट प्लस, तो minus two plus eight plus six, यहां पर भी प्लस सिक्स, और C R two O seven two minus में अभी देखा ना हम लोग ने, C R two seven two minus में क्रोमियम प्लस सिक्स, तो यहां पर भी प्लस सिक्स। तो देखो क्रोमेट और डाइक्रोमेट, इनमें क्रोमियम का ऑक्सीडेशन स्टेट सेम है और ये एक दूसरे में बदलते रहते हैं, इंटरचेंज होते रहते हैं। अब ये भी डिपेंड किसके ऊपर करता है, एक्वेस सॉल्यूशन में सॉल्यूशन के पीएच पर डिपेंड करता है। तो समझ लेना, क्रोमेट डाइक्रोमेट में बदलता है, डाइक्रोमेट क्रोमेट में बदलता है एक्वेस सॉल्यूशन में। ठीक है, ये अदला बदली होते रहती है। ये बोलता है मैं तू बन जाता हूँ, तू मैं बन जाता हूँ, ऐसे होते, होते रहता है, बट एक्वेस सॉल्यूशन में, और वो भी पीएच पे डिपेंड करता है। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं एसिडिक पीएच लूं, ठीक है, पीएच लेस देन सेवन, तो उस चक्कर में ये हमारा जो घनचक्कर क्रोमेट है C R O four two minus, ये बन जाएगा डाइक्रोमेट। तो देखो chromate to dichromate C to D, तो आप ऐसे याद रख सकते हो ए सी डी, एसिडिक में सी टू डी होगा बस। तो अब एल्कलाइन में, एल्कलाइन में आप ऐसे ए के याद रखो, ओके, या फिर ए एल के याद रखो। तो ए एल के में देखो C R two seven two minus dichromate बदल रहा है C R O four two minus chromate में। एक चीज याद रखोगे दूसरी चीज ऑटोमेटिक दिमाग में चिपक जाएगी। तो एल्क डी सी से अच्छा है ए सी डी, ए मतलब एसिड, ये दिमाग में रखना, ये नहीं हो रहा है तो फिर भाई एल्क डी सी याद रखो, जो भी जैसे भी याद रखना रखो, बस याद रखो, क्योंकि हो सकता है कि ये आ भी जाए एग्जाम में कि ये चीज जो है क्रोमेट्स और डाइक्रोमेट्स की काफी इंटरेस्टिंग सी है। चलो अब बारी आती है हमारे दूसरे कंपाउंड की, KMnO4। अब इसमें इतना ज्यादा समझने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलमोस्ट कई सारी चीजें प्रॉपर्टीज वाली में हम लोग ने समझ ली है। इसमें फटाक से हम लोग पहले इसके प्रिपरेशन पर उड़ी मारेंगे। तो प्रिपरेशन करेंगे कैसे, शुरुआत करते हैं हम लोग फ्यूजन से, किसके, एम एन ओ टू के, और किसके साथ फ्यूजन करवाते हैं उसका, विद एन एल्कली, के ओ एच का हो हम लोग का, ओके।
और, और इसके साथ हमें चाहिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लाइक KNO3। तो ऑक्सीजन का प्रेजेंस है भाई इसमें, ये हमें समझ में आ रहा है। तो फ्यूजन ऑफ MnO2, ये लिया मैंने MnO2 with an alkali metal hydroxide, ये लिया KOH, okay, and an oxidising agent like KNO3, तो इसीलिए ये ऑक्सीजन आ गया यहाँ पर। और ये सारे चक्कर में ओके हमारा MnO2 जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा K2MnO4 में। ओके, ये हमारा K2MnO4 dark green colour का, और फिर ये K2MnO4 disproportionate हो जाएगा। अब डिस्प्रपोर्शनेशन वाले रिएक्शन में देखना, ये K2 वाले जो चीज है ना इसको हटा दी है मैंने। ओके, K2 में दो प्लस चार्जेस आएँगे, एक पोटेशियम एक प्लस चार्ज लेके आएगा तो दो दो लेके आएँगे, तो K2 मतलब टू प्लस, करेक्ट। तो ये MnO4 के ऊपर क्या होगा, टू माइनस। तो इसी MnO4 टू माइनस को मैंने यहां पर लिया, देखो MnO4 टू माइनस को, और ये डिस्प्रपोर्शनेशन दिखा रहा है। कैसे दिखा रहा है? अब थोड़ी देर पहले भी हम लोग, मतलब पिछले वीडियो में हम लोग ने देखा था कि MnO4 टू माइनस में या फिर सॉरी डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन में होता क्या है, सिंपली वो स्पीशीज में हमारा जो एलिमेंट है वो एक, उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उससे एक मतलब एक मतलब एक ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा होगा प्रोडक्ट्स वाले एरिया में, प्रोडक्ट वाले हमारे स्पीशीज में, और उस ऑक्सीडेशन स्टेट से जो हमारे रिएक्टेंट में डिस्प्रपोर्शनेट हो रहा है ओके स्पीशीज, उस ऑक्सीडेशन स्टेट से एक कम वाला होगा ऑक्सीडेशन स्टेट। देखते हैं, समझ आएगा, समझ जाएगा आपको। देखो MnO4 टू माइनस, थोड़ी सी टेढ़ी चीज है। अब इसमें देखो MnO4 टू माइनस में ऑक्सीजन एट माइनस बाहर गया प्लस एट, तो minus two plus eight plus six, तो यहाँ पर मैंगनीज है प्लस सिक्स में। अब ये देखो कैसे डिस्प्रपोर्शनेट हो रहा है, ये वाला मैंगनीज प्लस सिक्स वाला, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं, ये जाएगा उसके जो स्पीशीज मिलेंगे हमको प्रोडक्ट्स में, उसमें मैंगनीज जाएगा, एक ऑक्सीडेशन स्टेट ऐसा होगा जो प्लस सिक्स से हायर होगा और दूसरा ऑक्सीडेशन स्टेट होगा प्लस सिक्स से लोअर वाला। देखना अब यहां पर MnO4 माइनस है हमारा, तो ये क्या बना, ये तो हमारा पोटेशियम परमैंगनेट बना। समझ में आ रहा है? जो लॉजिक है डिस्प्रपोर्शनेशन का वो तो समझ में आना चाहिए, प्लस प्रोसेस में हो क्या रहा है इस सारे चक्कर में MnO4 माइनस बन रहा है। अब MnO4 माइनस को मैं पोटेशियम परमैंगनेट क्यों कह रहा हूं, देखो ना ध्यान से, KMnO4 क्या होता है, potassium permanganate, K plus MnO4 minus, तो इसीलिए potassium permanganate, MnO4 minus permanganate, तो देखो MnO4 माइनस परमैंगनेट, समझ में आ गई बात? तो पोटेशियम तो आके जुड़ ही जाएगा उसके साथ, क्लियर, पोटेशियम का आयन फिर बन जाएगा पोटेशियम परमैंगनेट। अब इसमें जो बताने वाली बात थी, डिस्प्रोपोर्शनेट हो रहा है, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट कैसा रहेगा, देखो यहां पर simply O four eight minus one, ये एट माइनस बाहर जाएगा, minus one plus eight plus seven, तो यहां पर मैंगनीज का प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट देखो हायर वाला मिल गया। और उसी तरीके से MnO2 में ये टू टू फोर माइनस, तो ये four plus, correct, O two है ना, तो two minus four minus four plus, बस लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट वाला मिल गया। तो इस तरीके से डिस्प्रपोर्शनेशन हुआ और हमें हमारा परमैंगनेट मिल गया। अब ये तो एक मेथड था। दूसरा हम लोग मेथड जो यूज करते हैं कमर्शियल बेसिस पे, वो अल्कलाइन ऑक्सीडेटिव फ्यूजन करवाते हैं हम लोग उसका, उसमें MnO2 का। अब यहां पर हम लोग ने MnO2 के साथ ये सारे खिलवाड़ किए, उसका फ्यूजन करवाया, किया भाई अल्कली मेटल हाइड्रोक्साइड के साथ किया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी लेके आए, पर यहां पर हम लोग कुछ अलग तरीके से करेंगे। ओके, यहां पर हम लोग ले तो रहे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, वही ऑक्सीडाइज कर रहे विथ एयर या फिर KNO3, इसके जैसे ही, देखो इसके जैसे ही, बस हमें दूसरी स्टेप में कुछ अतरंगी चीज करनी है। जैसे कि पहली स्टेप तो समझ लो अल्कलाइन ऑक्सीडेटिव फ्यूजन, देखो अल्कली यूज किया, ओके, तो अल्कलाइन फ्यूजन समझ लो और ऑक्सीडेशन हो रहा है ये समझ लो, एक चीज अल्कलाइन फ्यूजन, दूसरा ऑक्सीडेशन। तो देखो फ्यूज्ड विथ KOH हो गया अल्कलाइन फ्यूजन, और दूसरी चीज ऑक्सीडाइज्ड विथ एयर या फिर KNO3, तो हो गया ऑक्सीडेटिव मतलब oxidation, correct, oxidise with air और KNO3 oxidation. किसका कर रहे हैं हम लोग? MnO2 का। तो alkaline oxidative fusion of MnO2, तो ये सब हो रहा है देखो किसका, MnO2 का। MnO2 बनेगा क्या? मैंगनेट आयन बनेगा, MnO4 two minus, जैसे कि यहां पर भी बना था पिछले वाले रिएक्शन में K2MnO4, ये रहा K2MnO4, तो MnO4 two minus ही तो बना था, तो यहां पर भी वही MnO4 two minus बनेगा। पर MnO4 two minus के साथ हम लोग क्या खिलवाड़ करेंगे अब, इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीडेशन करेंगे इन अल्कलाइन सॉल्यूशन, किसका, MnO4 two minus का, इस मैंगनेट आयन का, और फिर इस मैंगनेट को हम लोग कन्वर्ट करेंगे परमैंगनेट में। सेम वहां पर भी पहले वाले रिएक्शन में भी वैसे ही कुछ हुआ था, यहां पर कुछ अलग तरीके से हो रहा है। तो देखो ये हुआ alkaline oxidative fusion of MnO2, बना हमारा MnO4 two minus. अब देखो इस MnO4 two minus को हम लोग यहां पर लेके गए MnO4 two minus, और इसका किया इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीडेशन, मैंगनेट 6 लिखा है यहां पर, जाहिर सी बात है MnO4 two minus में मैंगे-, मैंगनीज जो है हमारा 6 में है, यहीं पर देखा है ना हम लोग ने, देखो MnO4 two minus में मैंगनीज प्लस सिक्स में, तो MnO4 two minus में मैंगनीज प्लस सिक्स में, इसीलिए लिखा है यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीडेशन ऑफ मैंगनेट 6, ठीक है, मैंगनेट 6 मतलब मैंगनीज प्लस सिक्स में, टू पर मैंगनेट, तो ये रहा हमारा permanganate MnO4 minus, clear, followed by मतलब इसी को हम लोग ने आगे यूज किया था। लॉजिक समझ में आ गया। अब अगर लैब में करना है तो हम लोग सिंपली Mn2 ion का सॉल्ट लेते हैं, ये लिया हम लोग ने Mn2 plus, okay, जो एनायन वाला चीज है वो लिखी, लिखी नहीं रहा हम लोग सिंप्लिसिटी के लिए भाई, अगर इतनी सारी चीजें लिखते बैठेंगे मतलब तो गड़बड़ हो जाएगी।
काहे क्यों कॉम्प्लेक्स करना है चीजों को, सिंपल जो चीज चाहिए उसी को समझ लेते हैं। इसीलिए सिर्फ हम लोग सॉल्ट का एम एन टू वाला आयन ले रहे हैं। ओके, तो एम एन टू वाला आयन लिया हम लोग ने, ये रहा, इज ऑक्सीडाइज्ड बाय परऑक्सोडाइसल्फेट। कुछ नहीं, बड़े नाम को देख के, अ, ऐसे मत घबराना मत, ये सिंपली हमारा पर सल्फेट आयंस की बात चल रही है। पर ऑक्सोडाइसल्फेट बोले तो पर सल्फेट आयंस, पर सल्फेट आयंस मतलब S two O eight two minus, तो ये रहे पर ऑक्सोडाइसल्फेट, ये रहा S two O eight two minus, ठीक है। तो ये एम एन टू वाला ion salt is oxidised by S two O eight two minus, ये रहा इन दोनों का मिलन हो रहा है और फिर बन रहा है परमैंगनेट। तो ये बनाएगा हमारा देखो M N O four minus permanganate, K plus M N O four minus बन गया हमारा के एम एन ओ फोर। तो ये थी कहानी प्रिपरेशन की। अब जब हम लोग प्रॉपर्टीज पर आएंगे तो के एम एन ओ फोर जो है डार्क पर्ल, डार्क पर्पल कलर का है, ऑलमोस्ट ब्लैकिश भी दिखता है। अगर लैब में आपने कभी के एम एन ओ फोर का सोल्यूशन बनाया होगा तो आपको समझ में आएगा, थोड़ा डार्किश ब्लैक पर्पलिश ऐसे भी कह सकते हो आप। इंटरेस्टिंग सा कलर है, मजा आता है बनाने में, मैंने बना के देखा है, शायद आपने भी देखा होगा। तो इसीलिए KMnO4 dark purple almost black crystals होते हैं जिनका स्ट्रक्चर जो है के सी एल ओ फोर के साथ मिलता जुलता है। देखो, which are isostructural with those of K C L O four. अब के एम एन ओ फोर थोड़े कम, के एम एन ओ फोर जो है वो कम सोल्यूबल है, लेस सोल्यूबल इन वाटर। और दूसरा, जब हम लोग उसको हीट करते हैं, when heated it decomposes at 513 kelvin. अब किसमें डिकम्पोज होता है ये याद रखना, ओके, हो सकता है इसके ऊपर सवाल आए। देखो के एम एन ओ फोर हो जाता है डिकम्पोज इनटू K2MnO4, बोले तो मैंगनेट, मैंगनेट याद आया, M N O four two minus, ये रहा टू प्लस, तो M N O four two minus manganate, ये तो बात चल रही है। देखो कहा गया M N O four two minus manganate. तो बात सिर्फ घूम फिर के मैंगनेट परमैंगनेट, मैंगनेट परमैंगनेट ऐसे ही होते रहेगा। ओके, जैसे हम लोग ने डाइक्रोमेट में देखा था, क्रोमेट डाइक्रोमेट, क्रोमेट डाइक्रोमेट, उसमें बीच में क्रोमाइड भी आ गया था, वैसे ही कुछ चलते रहेगा। अब बस कहानी में खत्म होने वाली है। तो ये ऐसे मैंगनेट बनेगा, एम एन ओ टू वाला हमारा स्पीशीज बनेगा जिसमें M N plus four oxidation state में ऑक्सीजन बनेगा। रही बात दूसरे प्रॉपर्टीज की इसकी, तो जब हम लोग मैंगनेट और परमैंगनेट आयंस को देखेंगे, जैसे हम लोग ने क्रोमेट और डाइक्रोमेट को देखा था तो उसमें उनके स्ट्रक्चर्स देखे थे, इसमें भी इनके स्ट्रक्चर देखेंगे। तो मैंगनेट एंड परमैंगनेट कैसे है आयंस, टेट्राहेड्रल है दोनों भी। ये रहा आपके सामने उसका स्ट्रक्चर, ये रहा हमारा टेट्राहेड्रल मैंगनेट आयन, हरे हरे रंग का। ओके, इसमें देखो मैंगनीज दो ऑक्सीजन, सॉरी मैंगनीज दो ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बना रहा है, और यहां पर देखो परमैंगनेट आयन में पर्पलिश कलर का है। ओके, मैंगनीज तीन ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बना रहा है।
ओके, अब ये जो डबल बॉन्ड फॉर्मेशन होता है ना, ये इस तरीके से होता है कि भाई ऑक्सीजन का पी ऑर्बिटल और मैंगनीज का डी ऑर्बिटल, ओके, इनका इन्वॉल्व, इन, इनके बीच में होता है पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन। ओके, तो देखो pi bonding takes place between, uh, sorry, तो pi bonding takes place by overlap of p orbitals of oxygen, देखो p orbital with d orbitals of manganese. अब इनके अगर आप स्ट्रक्चर को देखोगे और इसमें से हमारा जो मैंगनीज है उसके ऊपर थोड़ा ध्यान दोगे तो इन स्पीशीज का पैरामैग्नेटिक या फिर डायमैग्नेटिक होने के पीछे का लॉजिक समझ में आएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल सबसे पहले मैं आपको सिंपली बता देता हूं कि भाई मैंगनेट जो है वो होता है पैरामैग्नेटिक। ये रहा अपना मैंगनेट आयन पैरामैग्नेटिक, क्यों? क्योंकि MnO4 2 माइनस में हम लोग ने देखा है प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट है, ये रहा MnO4 2 माइनस प्लस सिक्स। और प्लस सिक्स में होता क्या है, अगर Mn प्लस सिक्स वाले में है तो सोचो ना, इसका कॉन्फ़िगरेशन लिखने की कोशिश करो, ये four S two three D five normally होता है। छह इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद क्या होगा भाई इसके साथ, इसके तो पांचों के पांचों इल-, मतलब यहां पर सॉरी दो पहले तो यहां से निकल जाएंगे, ठीक है, और फिर चार जो है ये इसमें से निकल जाएंगे, तो बचे कितने डी में, सिर्फ एक, करेक्ट, एक। तो कॉन्फ़िगरेशन होगा थ्री डी वन, सिर्फ थ्री डी वन होगा एम एन सिक्स प्लस का, पर एक तो है एटलीस्ट, एक अनपेड इलेक्ट्रॉन तो है। और हमें तो पता है पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस वैसा बिहेवियर दिखाते हैं, कैसा, मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट होने वाला बिहेवियर, क्यों? क्योंकि उनके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन होता है। ये रहा हमारे एम एन सिक्स प्लस के पास अनपेड इलेक्ट्रॉन, इसी वजह से हमारा मैंगनेट जो है पैरामैग्नेटिक है। देखो मैंगनेट पैरामैग्नेटिक, एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है इसलिए। अब पॉज करना, सोचना कि भाई परमैंगनेट डायमैग्नेटिक क्यों होगा। ओके, आई होप आपने सोचा होगा, दिमाग चलाया होगा, कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल सी कहानी है। यहां पर परमैंगनेट में हमारा मैंगनीज का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, ढूंढो ढूंढो, MnO4 माइनस वाले में अभी थोड़ी देर पहले देखा था हम लोग ने प्लस सेवन, करेक्ट। देखो कहा गया, ये रहा MnO4 माइनस, क्या है हमारा परमैंगनेट, मैंगनीज प्लस सेवन, तो प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट है, इसका मतलब सब गए ना, फोर एस में से भी दो गए, थ्री डी में से भी फाइव गए, तो कॉन्फ़िगरेशन में अनपेड इलेक्ट्रॉन्स है ही नहीं, करेक्ट। अनपेड इलेक्ट्रॉन्स का एब्सेंस मतलब डायमैग्नेटिक बिहेवियर है कि नहीं, तो यहाँ पर प्लस सेवन में ये कहानी होती है, इसीलिए हमारा परमैंगनेट आयन डायमैग्नेटिक है। तो देखो permanganate diamagnetic, no unpaired electrons.
अब लास्टली एकदम बेसिक सी चीज जो हम लोगों ने K2CrO7 में देखी थी, एग्जैक्ट उसी तरीके से हमारा KMnO4 का भी बिहेवियर है। भाई स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। इन दोनों को ना कुछ अलग ही मजा आता है दूसरों को ऑक्सीडाइज करने में, पर यही हमको याद रखना है जब कभी भी कोई भी स्पीशीज दूसरों को ऑक्सीडाइज कर रही है, खुद रिड्यूस हो रही है और किस तरीके से खुद रिड्यूस हो रही है ये बस याद रखना है। ये कॉन्सेप्ट हम लोगों ने समझा था K2CrO7 में। ओके, ये आप याद रखोगे, रिएक्शन लिख दोगे। तो दूसरों को ऑक्सीडाइज करने के चक्कर में खुद कैसे रिड्यूस होता है हमारा KMnO4, ये MnO4 माइनस से ओके बनता है Mn2 प्लस में, पर किसमें, एसिडिक कंडीशन में। अब यहां पर कहानी में ट्विस्ट आता है क्योंकि K2Cr2O7 तो सिर्फ हम लोग ने देखा था एसिडिक कंडीशन में उसका स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसा बिहेवियर देखा था। यहां पर KMnO4 आगे पीछे नहीं देखता है, एसिडिक लो, अल्कलाइन लो कंडीशन, न्यूट्रल लो, KMnO4 तो भाई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा, एकदम रेडी है बॉस। क्या हो भाई, कौन से भी मीडियम में मुझे डाल दो, ऑक्सीडाइज तो मैं पक्का करूंगा दूसरे को, और फिर उस चक्कर में खुद भी मैं रिड्यूस हो जाऊंगा। पर कंडीशन अलग-अलग होते ही हमारे स्पीशीज, हमारा जो मैंगन अपना सॉरी परमैंगनेट है वो दूसरे स्पीशीज में बदलेगा, मतलब अलग-अलग स्पीशीज में बदलेगा। जैसे कि मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं, एसिडिक कंडीशन में हमारा MnO4 माइनस परमैंगनेट बदलता है इनटू Mn2 प्लस। देखोगे आप तो परमैंगनेट में प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट, करेक्ट, अभी देखा था, और यहां पर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में जा रहा है, तो हो क्या रहा है, खुद हो रहा है भाई रिड्यूस, ऑक्सीडेशन नंबर में घटौती। अब खुद रिड्यूस हो रहा है, दूसरे को कस के एकदम ऑक्सीडाइज कर रहा है, तो इसीलिए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव कर रहा है हमारा KMnO4। ये रहा MnO4 उसके अंदर का, इसके बिहेवियर की वजह से। समझ में आ गई बात? एसिडिक कंडीशन में, तो एसिडिक कंडीशन में ये इस तरीके से ये हुआ हमारा रिडक्शन हाफ रिएक्शन। अगर आपको रिएक्शन लिखनी है बैलेंस करते हुए करेक्ट वे में, तो ये हो गई रिडक्शन वाली हाफ रिएक्शन। और ऑक्सीडाइजिंग हाफ रिएक्शन मतलब क्या, तो किसको ऑक्सीडाइज कर रहा है और किसमें ऑक्सीडाइज कर रहा है, इतना ही याद रखना है। अब इन सारे चीजों को, मतलब सॉरी, इन सारे स्पीशीज को ऑक्सीडाइज कर रहा है, आयोडाइड को, सल्फाइड को, टिन फोर को, अ, टिन टू को, लेड अपना आयरन टू को। अब ये तो भाई सेम टू सेम ही दिख रहे हैं ना, K2CrO2 भी वही तो कर रहा था, आयोडाइड को आयोडीन में, सल्फाइड को सल्फर में, टिन टू को टिन फोर में ऑक्सीडाइज, Fe2 को Fe3 में ऑक्सीडाइज। इसके अलावा और कुछ चीजों को भी ये हमारा KMnO4 ऑक्सीडाइज करते हैं, जैसे कि ये C two O four two minus oxalate ion है हमारा, इसको करता है कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीडाइज। ओके, यहाँ पर S O three two minus sulphite ion को करता है सल्फेट में ऑक्सीडाइज, नाइट्राइट को करेगा नाइट्रेट में ऑक्सीडाइज। ठीक है, तो ये चीजें बस आपको याद रखनी है। ये हो गई आपकी हर एक स्पीशीज के लिए ऑक्सीडेशन वाली हाफ रिएक्शन यही से निकलेगी आपकी। बस ये दो चीजें एकदम फिक्स याद रहेगी, खत्म बात। एसिडिक कंडीशन से तो H प्लस आयंस का इन्वॉल्वमेंट होगा, वो सारे पैरामीटर्स को याद ध्यान में रखते हुए बैलेंस करोगे एकदम अच्छे से, शिद्दत से, प्यार से, हो जाएगा रिएक्शन अपना कंप्लीट। उसी तरीके से अल्कलाइन कंडीशंस में हमारा, भले वो फेंटली अल्कलाइन ही क्यों ना हो या फिर न्यूट्रल में, M N O four minus permanganate बदलता है एम एन ओ टू में। अब यहां पर भी देखो same plus seven oxidation state to M N O two में, okay, two minus four minus four plus, plus four oxidation state. तो यहां पर भी ये रिड्यूस ही हुआ, ऑक्सीडेशन नंबर में कटौती, और उस चक्कर में दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा, भले वो फेंटली अल्कलाइन कंडीशन और न्यूट्रल कंडीशन ही क्यों ना हो। तो इस तरीके से करता है, ओके, खुद में इस, खुद में उसकी ये ट्रांसफॉर्मेशन आ जाता है, ये याद रखना है। दूसरी चीज रही याद अल्कलाइन और न्यूट्रल वाली में, बस। और फिर बाद में ये अल्कलाइन और न्यूट्रल कंडीशंस में किन किन स्पीशीज को किसमें ऑक्सीडाइज करता है। अब यहां पर कहानी में ट्विस्ट आएगा, देखो आयोडाइड को ध्यान देना, KMnO4 ही आयोडीन में बदल रहा है एसिडिक कंडीशन में, ठीक है, और उसी आयोडाइड को अगर फेंटली अल्कलाइन कंडीशंस रखोगे आप या फिर न्यूट्रल कंडीशंस रखोगे, मतलब OH माइनस आयन का इन्वॉल्वमेंट रहेगा अगर अल्कलाइन कंडीशंस बोले तो, तो इसी आयोडाइड को ये आयोडेट में बदलता है IO3, okay. तो ये थोड़ी छोटी छोटी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, वरना गड़-, में तो गड़बड़ हो जाएगी, ध्यान में रखोगे तो गड़बड़ नहीं होगी, ओके। ये रहा S two O three two minus को S O four two minus में बदल दिया और एम एन टू प्लस को एम एन ओ टू में बदल दिया, तो खुद के वाले कम, खुद वाले भी कंपाउंड्स को भी ये ऐसे ही बदल देता है, okay, M N two plus वाले कंपाउंड्स को एम एन ओ टू में बदल देगा। क्लियर, मजा आ गया। अब देखो हम लोग लास्ट वाले सेगमेंट पे आ गए हमारे चैप्टर के, जो कि है f-block Elements. हाँ, अब इनमें हम लोग सीखेंगे उन 28 एलिमेंट्स के बारे में जिनके बारे में बहुत ही कम अता पता हमें अब तक है। तो f-block Elements शुरुआत में ही मैंने कहा था ये ऐसे एकदम बाहर बॉटम में रखे हुए एलिमेंट्स हैं हमारे पीरियोडिक टेबल के। अब इनमें एफ वाले जो ऑर्बिटल्स हैं, जैसे कि ये जो पहला आपको ब्लॉक दिख रहा है पूरा का पूरा, ये पहला रो, मैंने कहा था इनमें फोर एफ वाले ऑर्बिटल्स जो है वो प्रोग्रेसिवली फिल होते हैं, ओके। और फिर ये जो दूसरा वाला ब्लॉक है इनमें फाइव एफ वाले जो ऑर्बिटल्स हैं इनमें फिल होते हैं, फाइव एफ और फाइव एफ वाले ऑर्बिटल्स हैं ये प्रोग्रेसिवली फिल होते हैं इलेक्ट्रॉन्स से, सिंपल। अब इनमें ना देखो ये जो 14 एलिमेंट्स है, सीरियम टू ल्यूटेशियम, अगर आपको देखने में दिक्कत हो रही होगी तो मैं यहां पर लिख देता हूं सीरियम टू ल्यूटेशियम, ओके। और ये रहा हमारा दूसरा ग्रुप 14 एलिमेंट्स का, थोरियम टू लॉरेंसियम। ओ एक मिनट, मैं एक जैसे कलर से लिखता हूं ताकि क्या होगा आपको उन एलिमेंट्स को समझने में आसानी होगी। थोरियम टू लॉरेंसियम, ये रहे। तो ये 14 एलिमेंट सीरियम टू लुटेशियम दिख रहा है आपको, और ये 14 एलिमेंट्स थोरियम टू लॉरेंसियम, ओके, इनको हम लोग एफ ब्लॉक मतलब इन, इन 28 एलिमेंट के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। और जो पहले 14 एलिमेंट्स है सीरियम टू लुटेशियम, इनको हम लोग Lanthanoids कहते हैं। ओके, Lanthanoid सीरियम टू लुटेशियम। अब ऐसे कैसे याद रखोगे इसको, देखो ये सीरियम जो आता है ना, ये लैंथेनम के बाद आ जाता है। देखो सीरियम आया है लैंथेनम के बाद, तो इसीलिए Lanthanoids ऐसे याद रखो। और फिर ये जो थोरियम टू लॉरेंसियम है ना, इनको कहते हैं Actinoids, ठीक है। अब क्योंकि Lanthanoids और Actinoids के केस में, हाँ Actinoids कैसे याद रखोगे, एक्टिनियम के बाद वाले 14 एलिमेंट्स Actinoids. तो देखो एक्टिनियम के बाद वाले 14 एलिमेंट्स, थोरियम से लेके लॉरेंसियम तक Actinoids. अब ये Lanthanoids और Actinoids की कहानी हमें एक्चुअल में पढ़नी है f-block elements में, पर हम लोग इसमें लैंथेनम को भी जोड़ देते हैं और एक्टिनियम को भी जोड़ देते हैं। कैसे? <coughs> सॉरी, क्यों? क्योंकि यहां पर लैंथेनम जो है काफी ज्यादा हम लोग सोचते हैं कि भाई एक ही साथ बैठे हुए हैं ये लोग तो पढ़ लेते हैं, ओके? और क्योंकि एक साथ बैठे हुए तो बहुत रिजेंबल, रिजेम्बलेंस भी है लैंथेनम में और इन 14 एलिमेंट्स में, ओके। क्यों? क्योंकि lanthanum closely, closely resembles with the Lanthanoids, बाकी के 14 एलिमेंट्स हैं। तो हम लोग सोचते हैं कि भाई बेचारे को अकेला नहीं रखते, ओके, इन, इस लैंथेनम को हम लोग Lanthanoids के साथ पढ़ते हैं और फिर इस एक्टिनियम को भी हम लोग Actinoids के साथ पढ़ते हैं, ओके। तो इसीलिए देखो it is usually included in any discussion of Lanthanoids, कौन? लैंथेनम, ओके। और फिर हम लोग जब Lanthanoids के बारे में बात करते हैं तो उसको एक सिंबल दिया गया है यहाँ पर एनसीईआरटी में एल एन करके, और वही सेम केस भाई हम लोग similarly discussion of actinoids is included, sorry, discussion of actinoids includes actinium. तो एक्टिन, जब भी कभी Actinoids की बात चल रही है तो समझ लेना, मतलब यहाँ पर हम लोग एक्टिनियम की भी बात कर रहे हैं इस चैप्टर में, भले एक्टिनियम एक्टिनॉइड में नहीं आता फिर भी हम लोग भाई करते हैं उनकी बात, एक साथ पढ़ लेते हैं, बोलते हैं नहीं जाने दो, मत, नहीं छोड़ते इनको, अकेला नहीं रखते। जैसे कि हम लोग जिंक कैडमियम मर्क्यूरी को भी इंक्लूड किए थे three D series, four D series, five D series को पढ़ते टाइम पर, भले वो ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं है फिर भी वैसे ही हम लोग इनको भी कर रहे हैं। अब जब Lanthanoids की बारी आएगी तो इनमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की अगर मैं बात करूं, बहुत ज्यादा आपको अतरंगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस दिखने को मिलेंगे। पर एक बेसिक अगर लॉजिक समझेंगे हम लोग या फिर एक कॉमन चीज जो हमको इनमें दिखती है, तो इनके सिक्स एस वाले ऑर्बिटॉल की कंप्लीटली फिल्ड स्टेट। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अगर आप कहोगे तो इनका n minus one D orbital, okay, यहां पर कभी-कभी बीच में कुछ रोल प्ले कर देता है। देखो जैसे कि आप देख सकते हो सीरियम के केस में जो nth शेल है, सिक्स्थ शेल है, लास्ट शेल पर उसका n माइनस वन डी में एक इलेक्ट्रॉन है। अगर आप देख नहीं पा रहे हो तो टेक्स्ट बुक में देख सकते हो, समझ में आ जाएगा। ओके, और फोर एफ वाला तो प्रोग्रेसिवली फिल होगा, ये तो बेसिक वाला लॉजिक है, क्लियर। तो सिक्स एस अगर आप देखोगे ना तो सारे एलिमेंट्स में six S two, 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 six S two ऐसी, ओके, दिखेगा आपको, कॉमन है, सिक्स एस टू फील्ड है, ओके। पर वेरिएबल ऑक्यूपेंसी किसकी है? फोर एफ की, जैसे कि four F one, four F three, four F four, five, six, seven, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, इस तरीके से। और बीच बीच में कहां पर एन माइनस वन डी वाला ऑर्बिटल भी आ रहा है। अब इस केस में एन माइनस वन डी मतलब फाइव डी वाले ऑर्बिटल्स भी आ रहे हैं। देखो फाइव डी वन यहां पर आ गया, ओके। मैं हाईलाइट कर देता हूं <coughs> क्योंकि ये अतरंगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है इनके। तो ये रहा अपना फाइव डी वन, अतरंगी कुछ दिख रहा है फाइव डी वन, यहां पर भी देखो five D one, okay. Basic logic समझ में आ गया इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का। अब जब मैं इनके थ्री प्लस वाले आयंस की बात करता हूं, अब देखो टेबल में सब जगह पे एल एन एल एन करके लिखा है, करेक्ट, क्योंकि हम लोग इनको डिनोट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं बाय एल एन NCERT में। बेसिकली हम लोग इसी नोटेशन से इनको समझ रहे हैं। अब जब हम लोग एल एन थ्री प्लस वाले आयंस की बात करें, इनके थ्री प्लस वाले आयंस की, जो कि होता है इनका सबसे stable state, the most stable oxidation state of all the lanthanoids, L N three plus, okay, all the tripositive ions. इनमें अगर कॉन्फ़िगरेशन इनका देखेंगे हम लोग तो फोर एफ एन पैटर्न वाला कॉन्फ़िगरेशन है। फोर एफ एन बोले तो एन मतलब वन से लेके फोर्टीन तक आपको वैल्यूज दिखेंगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखो टेबल में आपको दिख रहा होगा, ये रहा अपना एल एन थ्री प्लस वाले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, जिसमें लैंथेनम की छोड़ दो बात, बात तो Lanthanoids की चल रही है यहाँ पर, तो फोर एफ वन क्या है अपना सीरियम, तो वहां से लेके फोर एफ फोर्टीन तक, ओके, जो कि क्या है अपना ल्यूटेशियम, ये फोर एफ एन वाला ही कॉन्फ़िगरेशन है इनका, ओके। इनके सिक्स एस में से इलेक्ट्रॉन भग गए हैं, okay, N minus one D का कोई संबंध नहीं है यहाँ पर, सिर्फ फोर एफ वाले ऑर्बिटल्स में फिलिंग हो रही है प्रोग्रेसिवली फ्रॉम वन टू फोर्टीन, इसीलिए n is equals to from one to fourteen with increasing atomic number, मतलब फ्रॉम सीरियम टू ल्यूटेशियम। बात क्लियर हो गई। अब Lanthanoids में सबसे इंटरेस्टिंग चीज और सबसे ज्यादा बोलने वाली चीज, बोलने जाने वाली चीज है लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। कुछ नहीं भाई, बहुत ज्यादा बवाल करके रखा है इस चीज का, पर बहुत ही सिंपल सी बेसिक सी चीज है। अब कॉन्ट्रैक्शन बोले तो क्या होता है भाई, सिकुड़ जाना। और यहां पर Lanthanoids का सिकुड़ जा, मतलब Lanthanoids सिकुड़ते हैं, यही बस ऑब्जर्व होता है। सिकुड़ते हैं मतलब उनके साइजेस छोटे-छोटे होते हैं। कौन से साइजेस भाई? एटॉमिक साइज कहो, आयनिक साइज कहो, दोनों भी साइजेस में डिक्रीज जो आ रही है Lanthanoids की, उसी को कहते हैं लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, बस बाकी कुछ नहीं। अब क्यों होता है ये मजेदार चीज है। तो सबसे पहले देखो lanthanoid contraction, overall decrease in the atomic and ionic radii, From lanthanum, from, from lanthanum to lutetium, okay, from lanthanum to lutetium, ला से लू तक पूरे 15 एलिमेंट्स की बात चल रही है। अब ध्यान देना, जब 15 एलिमेंट्स में ऐसी डिक्रीज होते जा रही है तो उसके भी कुछ इफेक्ट्स दिख रहे हैं, पर उन इफेक्ट्स को समझने से पहले ये डिक्रीज क्यों होती है, एक बेसिक सी चीज समझ लेते हैं जो हम लोग कई बार पढ़ते पढ़ते आ रहे कि भाई अक्रॉस द पीरियड जब हम लोग जाते हैं ATP left to right, correct, कोई भी पीरियड में, तो यहाँ पर भी हम लोग वही तो कर रहे हैं, ये भी तो पीरियड जैसी ही बात हुई, क्योंकि इनका पोजीशन ही देखो भाई एकदम एक ही ब्लॉक में बैठा हुआ है इनका, पर फिर भी, फिर भी अक्रॉस द पीरियड ही जा रहे हैं हम लोग, फ्रॉम ला टू लू, देखो फ्रॉम ला टू लू जा रहे हैं, तो across the period from left to right sizes होते हैं छोटू छोटू। कितने बार पढ़ते हैं हम लोग, क्यों? क्योंकि न्यूक्लियस का जो इन्फ्लुएंस है हमारे, ओके, यहां पर एक मिनट, हाँ ये रहा, साइजेस छोटे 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 हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि एटॉमिक नंबर बढ़ रहा है, हमको पता है लेफ्ट टू राइट, तो न्यूक्लियर चार्ज जो है वो बढ़ रहा है, और इस केस में, इनके केस में जो फिलिंग हो रही है वो प्रोग्रेसिवली हो रही है फोर एफ वाले ऑर्बिटल्स में। अब फोर एफ वाला ऑर्बिटल्स मतलब इनका second last, third last shell, sorry second last नहीं, ओके सेकंड लास्ट भी नहीं, थर्ड लास्ट शेल में इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं। मतलब देखो सिक्स एस वाला शेल इनका ये है, मतलब सिक्स एस वाला इलेक्ट्रॉन इसमें सिक्स शेल में, ओके फाइव डी वाले अगर आए तो फिफ्थ शेल में, ओके, और फिर यहां पर फोर्थ शेल में फोर एफ में इलेक्ट्रॉन्स भर रहे, ओके, एकदम थर्ड लास्ट शेल में, इसको कहते हैं अल्टीमेट, अंदर वाले को थोड़ा सा सेकंड लास्ट को कहते हैं पेनल्टीमेट, इसको कहते हैं प्री पेनल्टीमेट। तो कहीं अगर शब्द अक्रॉस में आ गया, मतलब अगर जान पहचान हो गई कि भाई प्री पेनल्टीमेट क्या होता है, तो समझ जाना अल्टीमेट से अंदर वाला पेनल्टीमेट, उससे अंदर वाला pre penultimate, third last shell. तो ऐसे प्री पेनल्टीमेट फोर एफ वाले ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन ऐड होते हैं, पर फिर भी कुछ फर्क नहीं पड़ता है। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के जो, जो न्यूक्लियर चार्ज जो बढ़ रहा है, ओके, फर्क क्यों नहीं पड़ रहा है मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि न्यूक्लियर चार्ज जो बढ़ रहा है वो इस तरीके से बढ़ रहा है कि भाई भले अंदर इलेक्ट्रॉन्स ऐड हो, भले शील्डिंग में जो हमें दिख रही है, ओके, इलेक्ट्रॉन्स ऐड होंगे तो कहीं ना कहीं कुछ मात्रा में ही ना क्यों, क्यों मतलब कुछ मात्रा में ही क्यों ना हो, थोड़ी बहुत तो शील्डिंग आगे बढ़ेगी, पर न्यूक्लियर चार्ज क्योंकि ओवर पावर कर रहा है इन फैक्टर्स को, तो भाई न्यूक्लियस एकदम कस के पकड़ेगा और खींचेगा इलेक्ट्रॉन्स को अंदर। तो इस तरीके से खींचते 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 साइजेस छोटू छोटू करते जाता है फ्रॉम ला टू लू, भले वो आयनिक साइजेस हो भले वो एटॉमिक साइजेस हो। तो बेसिक लॉजिक हमारा अक्रॉस द पीरियड वाला कि भाई न्यूक्लियस का इन्फ्लुएंस खतरनाक होता है, मतलब न्यूक्लियर, न्यूक्लियर चार्ज जो इंक्रीज हो रहा है वो आउटवे कर रहा है हमारे शील्डिंग को, यहां पर भी वही हो रहा है, बेसिक लॉजिक। अब कॉजेस क्या है ये समझना है कि भाई ये होता है ला टू लू में साइजेस छोटू छोटू होते जाते, बहुत बड़ी बात नहीं है, बेसिक बेसिक चीज है, जनरल चीज है, पर इससे गड़बड़ियाँ हो रही है इस तरीके से कि जब हम लोग देखो पीरियोडिक टेबल में लैंथनम टू ल्यूटेशियम तक आते आते साइजेस इतनी छोटू हो जाती है कि हाफनियम की साइज ओके हो जाती है 159 पिकोमीटर्स के आसपास कुछ, मैंने ये बताया था आपको, याद आ रहा है जब हम लोग डी ब्लॉक पढ़ रहे थे Lanthanoid contraction के बारे में, तो मैंने कहा था डिटेल में नहीं जाएँगे, एफ में पढ़ेंगे। तो यही चीज देखो, यिट्रियम का साइज है ओके, तो नीचे बा-, जाएँगे हम लोग तो लैंथनम का साइज तो बढ़ना चाहिए, down the group shell add हो रहा है, साइज बढ़ना चाहिए, पर लैंथनम से फिर जब हम लोग ल्यूटेशियम तक आते हैं तब साइजेस में डिक्रीज होते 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 ओके इतनी होती है कि हाफनियम की साइज 159 पिकोमीटर हो जाती है, जो कि सिमिलर होती है जिरकोनियम के साइज से, जो कि है 160 पिकोमीटर्स। और फिर ये सिलसिला चलते रहता है कि भाई यहाँ पर भी साइजेस में घटौती होगी, डिक्रीज होगा, यहाँ पर भी डिक्रीज होगा अक्रॉस द पीरियड, और फिर ये ऊपर की फोर एफ वाले जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स है इनकी साइजेस फाइव एफ वालों से मेल खाती है। फिर ये भी हम लोग ने देखा था जब हम लोग three D four, sorry, four D वाले जो ट्रांजिशन सीरीज है वो फाइव डी वालों से मेल खाते हैं, ये भी हम लोग ने देखा था three D four D five D series के एलिमेंट्स की एटॉमिक साइजेस का कर्व हम लोग देख रहे थे, याद आ रहा है कुछ? बस यही लॉजिक है, यही ये हो जाता है हमारे Lanthanoid contraction की वजह से। तो देखो सिंपल सी चीज है, the radii of the members of four D series to be very are found to be very similar to those of the corresponding members of five D series, एकदम सिमिलर सिमिलर, ये कॉज है। The almost identical radii of zirconium, जो मैंने बताया 160 picometre almost, and hafnium 159 picometre, okay क्या है भाई? A consequence of the lanthanoid contraction, इसी की वजह से होता है। और इसी के वजह से क्या होता है, account for their occurrence together in the nature. तो भाई फिर अगर साइजेस बहुत आइडेंटिकल है तो इनका नेचर में पाया जाना भी एकदम बहुत ही एक साथ ही पाए जाते हैं, तो गड़बड़ क्या होगी भाई, हम लोग इनको सेपरेटली मतलब सेपरेट नहीं कर पाएँगे, एक साथ पाए जा रहे, अलग-अलग पाए नहीं जा रहे ना, तो हमें दिक्कतें आएगी इनको सेपरेट करने में। तो क्या होता है, and for the difficulty faced in their separation, okay, occur करते हैं एक साथ इन द नेचर, और उसी की वजह से हमें डिफिकल्टी आती है सेपरेट करने में। क्लियर? तो ये जो है ऑलमोस्ट आइडेंटिकल रेडिया है, हो रहा है जिरकोनियम और हाफनियम का Lanthanoid contraction के वजह से, इसी के वजह से हमें दिखाई देता है कि भाई ये एक साथ ऑकर कर रहे हैं नेचर में, और बहुत ही दिक्कत आती है इनको सेपरेट करने में। और lastly due to the similar size of lanthanoids, उनके वजह से they also have similar properties, correct. Lanthanoids की बहुत बहुत करीब करीब साइजेस है। देखो आप अगर आप देखोगे ना, ये रही अपनी Lanthanoids की साइज, तो पिकोमीटर्स में 187, 183, 182, 181, कितनी सेम सेम है, 181, 180, मतलब जा ही नहीं रही है। ओके, हाँ, अब ये जो 199 है इसके बारे में बोलूंगा मैं। देखो क्या है, जब हम लोग एटॉमिक रेडियाई देखते हैं तो उसका डिक्रीज ना एकदम रेगुलर नहीं है एज कंपेयर टू यहां पर आयोनिक रेडियाई एम थ्री प्लस वाला या फिर एल एन थ्री प्लस वाला। ओके, इनका एटॉमिक रेडिया में देखो 187, 183, 182, 181, 181, 180 डिक्रीज हो रहा है, पर बीच में ही 199 हो रहा है, भाई इंक्रीज हो गया। ओके, फिर बीच में फिर से बहुत रिड्यूस हो गया, 180 हो गया। ओके, फिर बाद में फिर से 178, 77, 76 डिक्रीज हो रहा है, 75, 74, 73 कम कम हो रहा है, पर रेगुलरिटी कहाँ कहीं पर तो ब्रेक हो रही है एटॉमिक साइज में। तो यही लिखा है देखो, the decrease in the atomic radii is not quite regular, ये रही not quite regular, okay, as it is regular in the M three plus ions. जब देखो आप एल एन थ्री प्लस आयन की decrease, okay, as it is regular है उसमें कैसे 106, 103, 101, 99, देखो डिक्रीज डिक्रीज डिक्रीज, वैसे ही 98 डिक्रीज, 96 डिक्रीज, 95 डिक्रीज, नीचे नीचे जाओगे 94, 92, 91, 89, 88, 87, 86 डिक्रीज ही हो रहा है। ओके, पर रेगुलरली हो रहा है, कहीं पर उटपटांग इंक्रीज नहीं दिख रही है। तो क्योंकि इनके साइजेस जैसे कि देख रहे हैं हम लोग 180 से ऑलमोस्ट 173 तक ही रेंज कर रहे हैं, 185, 187 से 173 तक काफी करीब है इनके साइजेस, तो इसीलिए इनके प्रॉपर्टीज भी सिमिलर पाई जाती है। Therefore they also have similar properties. और फिर अगर प्रॉपर्टी सिमिलर है तो एक साथ ही नेचर में ऑकर करेंगे, और फिर वही गड़बड़, difficulty in separation of these lanthanoids. Clear? अब Lanthanoids के बारे में एक और चीज हमें पढ़नी है जो कि है oxidation states. Lanthanoids predominantly plus two और plus three oxidation states show करते हैं। ओके, जैसे कि हम लोग बाकी के भी ग्रुप्स के देख रहे थे, ग्रुप 13, 14, 15, कैसे कुछ बेसिक कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट्स वो शो करते हैं, वैसे हमारे Lanthanoids भी करते हैं plus two, plus, plus two and plus three. पर plus two and plus four ions in solution और इन द सॉलिड कंपाउंड्स भी हमें पाए जाते हैं। अब ये, ये, ये क्यों हो रहा है? क्योंकि ये जो इरेगुलरिटी है, ओके, क्यों होती है? From the extra stability of MT, जैसे कि एफ जीरो हाफ फील्ड, जैसे कि एफ सेवन और फील्ड एफ सबशेल जैसे कि एफ फोर्टीन। देखो अब यही टेबल हमें समझाएगा ये चीज। टेबल पे देखेंगे हम लोग जाके, तो ये रही इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट्स, दिख रही है आपको M, M three plus, M, M four plus, मतलब M, M three plus, M four plus. तो मैंने कहा था, ओ सॉरी, हम लोग Actinoids में आ गए, ये रहा हाँ, L N two plus, L N three plus, okay, और फिर यहां पर हमको एल एन फोर प्लस भी दिख रहा है। इसमें एल एन थ्री प्लस और एल एन टू प्लस प्रीडोमिनेंट है, पर कई बार L N two plus, L N four plus भी दिखा जा रहा है। क्यों?
ध्यान से देखेंगे अगर कॉन्फ़िगरेशन को, तो जहां कहीं भी एफ का फिलिंग मतलब एफ ऑर्बिटल्स जीरो हो गए हैं, मतलब क-, अ, पूरे के पूरे एम्प्टी है या फिर हाफ फील्ड है या फिर कंप्लीटली फील्ड है, वहां पर ये ऑक्सीडेशन स्टेट शो हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल पहले ही देखो four F, four F zero कहां पर है, कहां पर है, कहां पर है, कहां पर है, सीरियम में, और सीरियम फोर प्लस वाला ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है क्योंकि फोर एफ जीरो हो जाता है उसका, तो फ-, एकदम एम्प्टी फील्ड वाला हो करके फोर एफ जीरो करेगा। या फिर ये दिख रहा है फोर एफ सेवन, तो ये रहा अपना कौन फोर एफ सेवन शो कर रहा है, टर्बियम। ओके, अब फोर एफ सेवन में हाफ फील्ड ऑर्बिटॉल ज्यादा स्टेबल होता है, सबको पता है। अब उसी लॉजिक के आधार पर देखो एल एन टू प्लस में भी कई बार यहां पर एल एन टू प्लस में फोर एफ फोर्टीन दिखा, यिटरबियम, ये प्लस टू वाला ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकता है क्योंकि इसका four F fourteen completely filled हो रहा है, ये स्टेबल हो रहा है, तो बोलेगा मैं इस ऑक्सीडेशन स्टेट को शो करूंगा। उसी तरीके से देखो फोर एफ सेवन ये रहा अपना यूरोपियम, प्लस टू वाला ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकता है। तो इन एग्जाम्पल्स के द्वारा आप समझ सकते हो कि भाई एफ ऑर्बिटल की ऑक्यूपेंसी के बेसिस पर इनके ऑक्सीडेशन स्टेट्स की मतलब जो दिखाने की तरीके हैं या फिर दिखाने की जो लॉजिक है वो डिपेंड कर रहा है। क्लियर? अब आते हैं Actinoids पर, बोले तो थोरियम से लेके लॉरेंसियम तक वाले एलिमेंट्स पर, पर हम लोग पढ़ेंगे एक्टिनियम को भी इनके साथ। अब प्रॉब्लम ये है ना कि ये Actinoids है भले भाई रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, फुर करके उड़ जाने वाले। अब उसमें भी जो पहले हाफ में जो एलिमेंट्स है शुरुआत शुरुआत की, उनकी हाफ लाइफ चलो ठीक है अच्छी खासी है, पर जो निचले निचले लेटर वाले मेंबर्स जो है इनकी हाफ लाइफ तो भाई कुछ मतलब तीन मिनट तक भी आती है, इतनी भी कम कम होती जाती है हाफ लाइफ। अब इस चक्कर में जो नीचे वाले मेंबर्स हैं इनको हम लोग ज्यादा प्रिपेयर नहीं कर पाए। The latter members could be prepared only in nanogram quantities. फिर इन सारे चीजों की वजह से, रेडियो एक्टिविटी की वजह से, इनकी हाफ लाइफ कम होने की वजह से हम लोग इनकी स्टडी को, मतलब हम लोग को इनकी स्टडी करना थोड़ा मुश्किल पड़ा है इंसानों को। चलो ये बात तो समझ में आ गई Actinoids के बारे में। अब बढ़ेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पर इनके। कुछ नहीं, जैसे Lanthanoids का था ना कि उनमें सिक्स एस टू एकदम मस्त फुल भरा हुआ था, वैसे यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्टिनॉइड का देखेंगे हम लोग तो सेवन एस टू मस्त भरा हुआ है। देखो, देखो seven S two, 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 full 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 full. पर वेरिएबल ऑक्यूपेंसी किन की है? एन माइनस वन डी और N minus two F orbitals की, बोले तो सिक्स डी और फाइव एफ ऑर्बिटल्स की। देखो and variable occupancy of Five F and six D subshells, okay, six D and five F. तो आप देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में एक्टिनियम का सिक्स डी वन है तो थोरियम का सिक्स डी टू है, यहाँ पर तो फाइव डी गायब ही है, ओके, पर बाद में फिर सॉरी फाइव एफ गायब ही है, ओके, तो कुछ अतरंगी वाला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आप देख सकते हो। देखो थोरियम में फाइव एफ में इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं फिल किए गए, थोरियम डायरेक्टली बोलता है मेरे सेवन एस टू और सिक्स डी टू भर दो, फाइव एफ में शून्य रखो। तो ऐसा भी होता है, प्रोग्रेसिव फिलिंग होती है फाइव एफ ऑर्बिटल्स की इनमें, पर कई बार ऐसे अतरंगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी दिख जाते हैं। अब इसमें ना फाइव एफ जीरो है, अब क्यों थोरियम बोलता है मेरा फाइव एफ जीरो रखो, क्योंकि भाई वो स्टेबल होता है एम्प्टी फाइव एफ वाला ऑर्बिटल, अगर एफ वाला ऑर्बिटल जीरो रखा, एम्प्टी रखा तो स्टेबल होता है, इसीलिए थोरियम कहता है हट रख के कि भाई मेरा जीरो रखो। वैसे बीच बीच में कोई कोई एकदम अड़ जाता है, और जैसे जैसे क्यूरियम को देखो, क्यूरियम फाइव एस सेवन देखा अटके बैठा हुआ है, क्योंकि देखो एमेरिसियम में five F seven seven S two था, ओके, तो लॉजिकली अगला वाला इलेक्ट्रॉन जाना चाहिए था फाइव एफ में, तो seven S two five F eight होना चाहिए था, seven S two five F eight, पर है seven S two five F seven, okay, और जो इलेक्ट्रॉन जाना चाहिए था वो, वो नहीं गया है, ओके, उसके बदले में डी में भर गया इलेक्ट्रॉन। तो ये सारी गड़बड़े होती हैं, क्यों? क्योंकि भाई क्यूरियम को चाहत है कि मेरा भी हाफ फील्ड हो, मैं भी स्टेबल हो जाऊँ। तो ये ऐसे ये अतरंगी बीच बीच में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, लास्ट वाला देखो five F fourteen six D one seven S two, okay, ये नॉर्मल है चलो, पर इसके ऊपर वाला देखो five F fourteen seven S two, five F thirteen seven S two, five F twelve five F eleven, ये सब नॉर्मल नॉर्मल आते जा रहे हैं। पर हमारा लॉरेंसियम की कहानी में क्या है, इसको फाइव एफ फोर्टीन इसमें भी भरा जा रहा है, तो इसमें सिक्स डी वन में जा रहा है इलेक्ट्रॉन। तो कई बार अतरंगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में D orbital N minus one D orbital occupy हो रहा है, जैसे लैंथेनम में भी हो रहा था वैसे यहाँ पर भी हो रहा है। क्यों? क्योंकि भाई ये जो फाइव एफ फोर्टीन कहो या फिर फाइव एफ सेवन कहो या फिर फाइव एफ जीरो कहो, ये फुल्ली फील्ड, हाफ फील्ड या फिर एम्प्टी वाले जो एफ ऑर्बिटल्स है ये एक्स्ट्रा स्टेबल है। तो यही कहानी है। देखो irregularities in the electronic configuration of the actinoids like those of in the lanthanoids, जैसे हम लोग ने देखा था, are related to the stabilities of F zero, F seven, F fourteen occupancies किसकी, of five F orbital, of the five F orbitals. तो देखो जीरो, सेवन, फोर्टीन तीनों भी हम लोग ने देखा था occupancies of five F. Clear? Lastly अगर हम लोग Actinoids के ऑक्सीडेशन स्टेट्स को देखें तो इनमें ना कुछ अलग वेरिएशन दिख रहा है, ढेर सारे ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर पा रहे हैं ये, पर उनमें भी कौन से मालूम है जो पहले हाफ में है ना वो वाले ढेर सारे ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर पा रहे हैं। देखो the elements in the first half of the series frequently exhibit higher oxidation states, और वो भी ढेर सारे में भी देखो हायर वाले भी सेवन सिक्स फाइव दिख रहा है, ये हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स ये एग्जिबिट कर रहे हैं। अब वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स इनमें क्यों दिख रही है मालूम है? इसकी वजह है due to the comparable energies of five F, six D और सेवन एस लेवल्स। ओके, इन तीनों शेल्स की एनर्जीज ऑलमोस्ट ऊपर नीचे है, इतनी भी ज्यादा डिफरेंस नहीं है, इसीलिए तो देखो ऑक्सीडेशन स्टेट्स में greater range of oxidation states इतने सारे दिख रहा है, which is in part attributed to the fact that, क्यों है भाई ये कि भाई क्योंकि fact that the five F, six D and seven F levels इसलिए है क्योंकि ये तीनों लेवल्स फाइव एफ, सिक्स डी और seven S are of comparable energies almost. General oxidation state plus three show करते हैं ये, जैसे हमारे Lanthanoid शो कर रहे थे। और खास बात ये है इनकी Lanthanoids के साथ कैसे मेल खाते हैं ये, क्योंकि इनके जो प्लस थ्री स्टेट में जो कंपाउंड्स है, ओके, Actinoids भी, ओके, प्लस थ्री स्टेट में ज्यादा कंपाउंड्स शो करते हैं as compare to the plus four state, और ये Lanthanoids भी करते हैं। तो इस तरीके से ये Lanthanoids के साथ मेल खाते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों हम लोग इस वीडियो के एंड पर आ गए हैं। आई होप हम लोग ने जितनी भी चीजें सीखी आपको समझ में आई होंगी, आपको मजा भी आया होगा। तो जैसे कि आप सभी को पता है LearnoHub मतलब फ्री है पर बेस्ट है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, bye bye and have a great day.